हेलो स्टूडेंट्स, जब हम किसी बॉडी के फ्री फॉल मोशन की बात कर रहे होते हैं, और फ्री फॉल मैंने बताया था कि बॉल का नीचे आना जरूरी नहीं है, बॉल ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी आ सकती है, बॉडी पे लगने वाला फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स होना चाहिए। तो जब हम किसी बॉडी को अपवर्ड थ्रो कर रहे हैं ग्राउंड से, तो जब तक वो अपने पीक पॉइंट तक जाती है उतना तक का जो मोशन होता है वो ascent कहलाता है। उसके बाद जब वो पीक पॉइंट से ग्राउंड पे वापस आती है तो वो मोशन डिसेंट कहलाता है। तो ascent और डिसेंट अगर एयर फ्रिक्शन ना हो तो दोनों एक दूसरे के एग्जैक्टली सिमिलर होते हैं। जितना टाइम ascent में लगता है उतना ही टाइम डिसेंट में लगता है। और जो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट होता है, जो कि टाइम ऑफ ascent और टाइम ऑफ डिसेंट का सम होता है, वो आता है two U upon G. Time of ascent भी यू अपॉन जी होता है, टाइम ऑफ डिसेंट भी यू अपॉन जी होता है। तो यानी कि जितना टाइम लगता है ग्राउंड से पीक पॉइंट जाने तक, उतना ही टाइम लगता है पीक पॉइंट से ग्राउंड वापस आने में। तो सिमिलरिटी ascent और डिसेंट की कई मायनों में, एक तो टाइम के मामले में है और दूसरा ये कि अगर हम उसी टाइम पे वेलोसिटीज निकाल लें तो ये अलग बात है कि ऊपर जाते वक्त अपवर्ड, अपवर्ड और नीचे आते वक्त डाउनवर्ड होंगी, बट स्पीड निकाल लें तो वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड यानी कि स्पीड है ऊपर जाते वक्त और नीचे आते वक्त वो सेम हाइट पे सेम होगी, सेम हाइट पे सेम। और जो डिस्टेंसेस कवर करेगा ऊपर जाते वक्त और नीचे आते वक्त, तो वो सेम टाइम में सेम डिस्टेंसेस कवर कर रहा होगा। थोड़ा सा इसको और डिटेल में देख लेते हैं और इस पे एक क्वेश्चन भी करेंगे। <clears throat> देखिए ये जैसे मान लीजिए मैंने एक बॉल को ऊपर फेंका और ऊपर जाने में उसको एन सेकेंड लगे, एन सेकेंड उसको ऊपर जाने में लग रहे हैं, तो जो लास्ट सेकेंड है वो एन एच सेकेंड है, ये लास्ट सेकेंड है एन एच सेकेंड। मान लीजिए ऊपर जाने में पा-, पाँच सेकेंड लग रहे हैं तो नीचे आने में भी पाँच सेकेंड लगेंगे, टोटल दस सेकेंड का मोशन होगा। जो पांचवा सेकेंड होगा, fifth second, that would be the last second, तो ये एन एच सेकेंड है। जस्ट इससे एक पहले वाला एन माइनस वन होगा, उससे पहले वाला एन माइनस टू होगा, उससे पहले वाला एन माइनस थ्री होगा, एन के बाद वाला एन प्लस वन होगा, एन प्लस टू, फिर N plus three, N plus four. तो मैं सिमेट्री का मतलब बता रहा था। तो देखिए जो डिसेंट का लास्ट है, सॉरी जो ascent का लास्ट है, बिल्कुल सिमिलर मोशन डिसेंट के फर्स्ट में होता है। अब देखिए दो, दो लाइन जो मैंने दिखाई वो दो लाइनें अलग-अलग नहीं है, बॉल जिस लाइन पे गई उसी लाइन पे वापस आती है, तो खाली समझने के लिए। तो मैं क्या बता रहा था कि जो डिसेंट, जो ascent का लास्ट है वैसा ही डिसेंट का फर्स्ट है। भाई देखिए ascent का लास्ट भी एक सेकंड ऑफ मोशन है, डिसेंट का फर्स्ट भी एक सेकंड ऑफ मोशन है। तो इस, इसके लास्ट एक सेकंड ऑफ मोशन में और डिसेंट के पहले एक सेकंड ऑफ मोशन में ऑब्जेक्ट सेम डिस्टेंस कवर करता है, सेम स्पीड एक्वायर कर लेता है। मतलब ये जो जाने से पहले यहाँ पे स्पीड रही होगी एक सेकंड पहले, यहाँ पे एक सेकंड बाद उतनी ही स्पीड रही होगी, बस अपोजिट डायरेक्शन में, और डिस्टेंसेस तो सेम है ही है। इसी तरीके से जो ascent का सेकंड लास्ट होगा ये वाला, वो डिसेंट का सेकंड होगा।
के सिमिलर होगा। जो ascent का थर्ड लास्ट होगा वो डिसेंट के थर्ड के इक्वल होगा। जो ascent का फर्स्ट होगा वो डिसेंट के लास्ट सेकंड के आइडेंटिकल होगा। और इस पे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं और बन सकते हैं जेई के लिए और NEET के लिए। ascent और डिसेंट की सिमिलरिटी फ्री फॉल में, ये आपको याद रखना है। अब जैसे मैं एक क्वेश्चन पूछूं, एक बॉल को पता नहीं मैंने कितनी अननोन स्पीड, स्पीड बताने की कोई जरूरत ही नहीं, एक बॉल को किसी स्पीड से मैंने अपवर्ड थ्रो कर दिया, बताइए वो लास्ट सेकंड ऑफ ascent में कितना चलेगी। कुछ नहीं बताया मैंने, बॉल को टेन से फेंका, ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से फेंका, हंड्रेड मीटर पर सेकंड से फेंका, अरे भैया फर्क भी नहीं पड़ता। ascent के लास्ट में बॉल कितना चलेगी जितना डिसेंट के फर्स्ट में, और बॉल डिसेंट के फर्स्ट में कितना चलती है। तो अगर आपने वीडियो देखा हो जहां पे ड्रॉप फ्रॉम रेस्ट होता है, तो एक बॉल को अगर आप रेस्ट से ड्रॉप करते हो, क्योंकि डिसेंट का फर्स्ट तो वही है जो रेस्ट से ड्रॉप करना है, तो डिसेंट के फर्स्ट सेकंड में कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो फ्री फॉल कर रहा है, कोई भी object, any shape, any size, any mass, G by two चलता है। जी बाई टू यानी कि अगर जी टेन ले ले तो फाइव मीटर, नाइन पॉइंट एट ले ले तो फोर पॉइंट नाइन मीटर, तो जी बाई टू की डिस्टेंस चलेगा ascent के लास्ट में। सेकंड लास्ट में कितना, तो डिसेंट के सेकंड में कितना चलता है, गैलीलियो लॉ ऑफ नंबर क्या बोलता है बताइए, जी बाई टू के बाद अगला कितना आता है, थ्री जी बाई टू। तो डिसेंट के सेकंड में थ्री जी बाई टू चलेगा, तो ascent के जो सेकंड लास्ट होगा उसमें कितना चलेगा, थ्री जी बाई टू। तो G by two, three G by two, five G by two जैसे डिसेंट का होता है वैसे ascent में बस उल्टा चल दीजिए, ऊपर से स्टार्ट करिए जी बाई टू, फिर थ्री जी बाई टू, फिर फाइव जी बाई टू, फिर सेवन जी बाई टू। ये चीज आपको याद रखनी है। अच्छा, जब बॉल को फेंका जाता है तो किसी भी एक हाइट पे वो दो बार आता है, किसी भी एक हाइट पे दो बार आता है, एक बार ऊपर जाते वक्त और एक बार नीचे जाते वक्त, एक बार ascent के दौरान और एक बार डिसेंट के दौरान। तो देखिए अगर ascent के दौरान वो t is equal to T one पे आया और डिसेंट वाला जो है उसको शुरुआत से ही लें, t is equal to zero से जब से बॉल थ्रो गई थी, डिसेंट के दौरान वो जिस टाइम इंस्टेंट पे आया वहां पे उसी हाइट पे, तो टी टू ले लें, ये टी टू। और ascent के दौरान जब वो गया था उसी हाइट से पास किया था, तो मान लेते हैं वो टाइम इंस्टेंट टी वन है। तो देखिए टी वन टी टू में एक रिलेशन होता है, क्या रिलेशन होता है, तो देखो सिमेट्री लगानी है, क्या लगानी है, सिमेट्री। अगर ये ऊपर जाते वक्त टाइम टी वन था तो सिमेट्री ये कहती है कि ये वाला टाइम, क्योंकि मैंने बताया था उतनी ही हाइट से उतना ही टाइम लगता है, तो ये वाला टाइम भी टी वन होगा। तो देखिए यहाँ से ये पूरा टी टू था और टी टू के बाद ये जो नीचे आने का टाइम लग रहा है वो टी वन है, तो दोनों को जोड़ दो तो T two plus T one, और पूरा जोड़ दोगे तो ये पूरा कंप्लीट टाइम ऑफ फ्लाइट बन जाएगा। इसलिए यानी कि T two plus T one, और उल्टा कर दें T one plus T two, और मैंने हाईलाइट करके क्लास में भी बताया था ये T one plus T two total time of flight two U upon G जो कि होता है वो बन जाएगा टी वन प्लस टी टू कितना बन जाएगा, टू यू अपॉन जी। तो इस पे क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं, मैं फिर बता रहा हूँ। A ball passes through same height At two time instant t is equal to two and t is equal to six when it is being thrown upwards from the ground. जब हम उसको ग्राउंड से अपवर्ड थ्रो कर रहे हैं तो दो time instant t is equal to two और t is equal to six second पे सेम हाइट से पास कर रही है। अब हमें उसकी बहुत सारी चीजें बतानी है, मैक्सिमम हाइट बतानी है, स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन बतानी है, कितनी स्पीड से फेंकी गई थी, कुछ भी बता सकते हैं। वो हाइट बता सकते हैं जिस हाइट पे t is equal to two, t is equal to six पे है, मैक्सिमम हाइट बता सकते हैं। सारे क्वेश्चन इंटर रिलेटेड है, आपको सिर्फ इतना करना है, ये बात समझ लेनी है कि t is equal to two और t is equal to six पे अगर वो सेम हाइट पे है तो एक ascent वाला एक डिसेंट वाला, दोनों को जोड़ दो, सिक्स प्लस टू कितना, एट, एट हो गया टाइम ऑफ फ्लाइट, पहला क्वेश्चन। एट को टू यू अपॉन जी के इक्वल कर दो तो स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन आ जाएगी, कितनी आएगी, eight is equal to two U upon g, तो eighty upon two forty metre per second. एक बार हमारी स्पीड आ गई तो maximum height U square by two G से निकाल लोगे आप, मैक्सिमम हाइट कैसे निकालोगे, U square by two G, और वो पर्टिकुलर हाइट चाहिए जिसपे ये दोनों सेम हाइट, सेम, अ, हाइट पे आई है, t is equal to two और t is equal to six जो इंस्टेंट उनमें सेम हाइट पे, तो क्या करोगे, h is equal to U T minus half G T square लगा दो। यहाँ पे टी की वैल्यू चाहे टू रख दो चाहे टी की वैल्यू सिक्स रख दो, दोनों का आंसर सेम आएगा, यू आप निकाल ही चुके हो। तो देखिए T one plus T two is equal to two U upon g, ये इन सारे क्वेश्चंस की मेन ट्रिक होती है। आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे। तो इसी का एक चीज और कर लेते हैं कि ascent और डिसेंट सिमिलर होता है तो ग्राफ में देखते हैं। अगर हम हाइट का टाइम के साथ ग्राफ बनाएं, हाइट का टाइम के साथ ग्राफ बनाएं तो s is equal to U T plus half A T square, तो ये बनेगा h is equal to U T minus half G T square, क्योंकि u पॉजिटिव और g नेगेटिव मैंने बताया था, upward direction positive downward direction negative का साइन कन्वेंशन है। तो देखिए टी स्क्वायर आ रहा है, टी स्क्वायर आने का मतलब है ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो पैराबोला बनेगा, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अगर, अ, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नेगेटिव आता है तो कॉन्वेक्स पैराबोला, तो ये देखिए एक कॉन्वेक्स पैराबोला बना है। ये t is equal to zero पे ग्राउंड पे था तो जीरो हाइट से स्टार्ट हुआ है और वापस ग्राउंड पे आ गया है टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट पे, तो ये भी, अ, ग्राउंड पे आने पे जीरो पे आ गया है, तो ये पूरा टाइम जो रहा होगा ये टू यू अपॉन जी रहा होगा, ये पूरा टाइम जो रहा होगा ये टू यू अपॉन जी रहा होगा। इसमें ये वाला जो पॉइंट है ये मैक्सिमम हाइट का, यहाँ पे कितने देर में पहुंचा होगा यू अपॉन जी, ये ascent है, ये वाला जो टाइम यहाँ से लेके यहाँ तक ये ascent है, और ये वाला जो टाइम है टाइम ऑफ डिसेंट है, जितना ascent उतना descent, total time of flight two U upon g. Similarity आपको देखिए ग्राफ में भी दिख रही है। अच्छा, किसी पर्टिकुलर हाइट पे स्पीड चाहिए तो v square is equal to U square plus two S, A की जगह बस माइनस जी रख दो, एस के जगह हाइट रख दो एच, डिस्प्लेसमेंट होता है एस, ज्यादा डिस्टेंस नहीं होती है, तो बॉल ऊपर घूम के नीचे भी आएगी तब भी आपको हाइट ही रखनी है। तो v square is equal to U square minus two G H, तो वी कितना हो गया under root U square minus two G H. इससे आप किसी पर्टिकुलर हाइट पे स्पीड निकाल सकते हो। V is equal to under root U square minus two G H का अगर आप वी एच ग्राफ बनाओगे तो ये आपका इस टाइप का कुछ ग्राफ बनेगा। ये देखिए इस टाइप का कुछ ग्राफ बनेगा। भाई ये यू से स्टार्ट होगा जितनी स्पीड फेंकी थी, मैक्सिमम हाइट पे आके जीरो हो जाएगी स्पीड, और फिर ये रिवर्स हो जाएगी वेलोसिटी, क्योंकि अपवर्ड जा रही है तो पॉजिटिव, डाउनवर्ड आ रही है तो निगेटिव, तो ये ग्राफ ऐसे करके कंप्लीट हो जाएगा, तो ये वी एच ग्राफ बन जाएगा। तो आई थिंक ग्राउंड से जो थ्रो किया जाता है उसके सारे केसेस और पॉसिबल क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए हैं। थैंक यू, आप देखते रहिएगा सीरीज।